साथ जवाब दे सकते हैं, ये कह सकते हैं क्या?
अलीगढ़ में ढाई साल की मासूम के साथ जिस तरीके से दरिंदगी हुई, उसकी हत्या कर दी गई। लगातार कानून व्यवस्था पे सवाल उठ रहा है। मायावती ने ट्वीट किया है, प्रियंका वाड्रा ने ट्वीट किया कानून व्यवस्था को लेकर।
देखिए, ये घटनाएं हो जाती हैं, ये घटनाएं हो जाती हैं, ये घटनाएं हो जाती हैं, लेकिन ऐसी घटनाओं के खिलाफ सख्ती से हम कार्रवाई करते हैं और यही वजह है कि उत्तर प्रदेश में अपराध की संख्या काफ़ी घटी है और जहां कहीं भी छिटपुट घटनाएं हुई हैं उनको कठोर दंड दिया जाता है। कुछ मानसिकता भी इसके साथ कठिन होती है और उस मानसिकता का दुष्परिणाम है जिसके बारे में उन्हें सख्ती भी की जा रही है और उसके बारे में जागरूकता भी पैदा की जा रही है।
लेकिन अलीगढ़ में ढाई साल की मासूम के साथ जिस तरीके से दरिंदगी हुई, उसकी हत्या कर दी गई। लगातार कानून व्यवस्था पे सवाल उठ रहा है। मायावती ने ट्वीट किया है, प्रियंका वाड्रा ने ट्वीट किया कानून व्यवस्था को लेकर।
देखिए, ये घटनाएं हो जाती हैं, ये घटनाएं हो जाती हैं, ये घटनाएं हो जाती हैं, लेकिन ऐसी घटनाओं के खिलाफ सख्ती से हम कार्रवाई करते हैं और यही वजह है कि उत्तर प्रदेश में अपराध की संख्या काफ़ी घटी है और जहां कहीं भी छिटपुट घटनाएं हुई हैं उनको कठोर दंड दिया जाता है। कुछ मानसिकता भी इसके साथ कठिन होती है और उस मानसिकता का दुष्परिणाम है जिसके बारे में उन्हें सख्ती भी की जा रही है और उसके बारे में जागरूकता भी पैदा की जा रही है।
तो ये है उत्तर प्रदेश सरकार में कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही, जिनको आपने सुना। वो कह रहे हैं कि क्या हो गया, ऐसी घटनाएं तो हो जाती है ना, और हमारी सरकार कार्रवाई करती तो है। उनका ये बयान बेहद संवेदनहीन है और उनसे ये उम्मीद नहीं थी। इसी पर अधिक जानकारी के लिए सीमाब मेरे सहयोगी जुड़ चुके हैं फोन लाइन पर। सीमाब, ये बेहद शर्मनाक बयान हम इसे कहेंगे। सीमाब के पास मैं जाऊंगी, लेकिन उससे पहले खबर जरा और विस्तार से आपको बता दें कि सूर्य प्रताप शाही से जब सवाल किया गया कि ट्विंकल शर्मा की हत्या हुई है, क्या कार्रवाई उस पर हो रही है और ये कैसे हो गया, तब वो कह रहे हैं, मीडिया के सामने आकर ये कहते हैं सूर्य प्रताप शाही कि तो क्या हो गया अगर ऐसी घटनाएं हो जाती हैं तो सरकार है ना कार्रवाई करने के लिए, पहले से सिस्टम मजबूत क्यों नहीं था, इसका जवाब नहीं दिया। लेकिन हाँ, ये जरूर कह दिया उन्होंने कि कार्रवाई हम करेंगे, बख्शेंगे नहीं, लेकिन उससे पहले कहा कि ऐसी घटनाएं हो जाती हैं और सरकार कार्रवाई करती है। और इसी पर अधिक जानकारी के लिए पवन पांडे, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं, वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। पवन पांडे, उत्तर प्रदेश सरकार में कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ट्विंकल शर्मा की हत्या पर कहते हैं कि क्या हो गया, ऐसी घटनाएं हो जाती हैं, कार्रवाई करने के लिए सरकार है ना आगे।
देखिए, इस योगी आदित्यनाथ जी की सरकार में पूरे उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त है और ये माननीय मंत्री जी का बहुत ही गैर जिम्मेदाराना बयान है।
हाँ। हम्म हम्म
जिस तरह से हैवानियतपूर्ण कार्य छोटी बच्ची के साथ हुआ है, इसकी तो हम घोर निंदा करते हैं और सरकार को अपने पद पर बने रहने का कोई नैतिक अधिकार ही नहीं है।
हम्म
आप इधर केवल दस और पंद्रह दिनों का रिकॉर्ड उठाकर देख लीजिए, लगातार हत्याओं की बाढ़ आ गई है।
हम्म
और मुझे तो लगता है कि इन अपराधियों को, दोषियों को संरक्षण देने में कहीं न कहीं सरकार का भी हाथ है, क्योंकि लगातार हत्याएं हो रही है, अपराधी कहीं पकड़े नहीं जा रहे हैं और पूरे उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त है।
हम्म पवन जी, लेकिन क्या सरकार के कृषि मंत्री से हम ऐसे बयानों की उम्मीद करेंगे जो हंस के जवाब दे रहे हैं कि क्या हो गया ऐसी घटनाएं?
अब आप इसी से आप इसी से अंदाजा लगा लीजिए कि उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री अगर हंसकर एक छोटी सी बच्ची के साथ इतने जघन्य अपराध पर हंसकर और ऐसी घटनाएं होती रहती हैं जैसा बयान दे रहे हैं, तो आप इसी से अंदाजा लगा लीजिए कि उनकी संवेदनशीलता और उनका मानसिक स्तर किस तरह का है और वो कितना गंभीर है इस प्रदेश की कानून व्यवस्था के लिए, अपनी बहन बेटियों के लिए।
हम्म हम्म हम्म
मैं इससे ज्यादा इनके बारे में और कुछ नहीं कहना चाहता।
जिन पर उम्मीद है पवन जी, पूरा पीड़ित परिवार जिन पर उम्मीद भरी निगाहों से देख रहा है, जिन पर उम्मीद है कि कार्रवाई करेंगे कानून के हुक्मरान, जिन पर उम्मीदें बहुत सारी, अगर वो हंस के कहते हैं कि ऐसी घटनाएं हो जाया करती हैं, कार्रवाई हम कर लेते हैं बाद में, तो इसका क्या मैसेज जाता है? कृषि मंत्री है उत्तर प्रदेश की सरकार में।
पंद्रह दिनों में ढेर सारी हत्याएं पूरे उत्तर प्रदेश में हुई हैं और किसी हत्या का खुलासा उत्तर प्रदेश की सरकार नहीं कर पाई है। केवल जनप्रतिनिधियों को, आम जनता को टारगेट करके उनकी हत्याएं कराई जा रही हैं। तो जब सरकार इस काम में लिप्त हो, उसके बारे में कोई भी टिप्पणी कर पाना बहुत मुश्किल है और जनता सब देख रही है और निश्चित रूप से जनता आने वाले समय में इसका जवाब भी देगी।
हम्म हम्म हम्म
और रक्षक जब भक्षक बन जाए तो फिर कोई जवाब ही नहीं बचता, क्या कहा जाए।
पवन जी, आपको नहीं लगता कि इसके बदले इनको कहना चाहिए था कि हम कार्रवाई कर रहे हैं, हम गलती हो गई पुलिस से, कार्रवाई की है, कार्रवाई आगे भी करेंगे, इसके बदले उनको ये कहना नहीं चाहिए था कि हम कार्रवाई करेंगे?
जब उत्तर प्रदेश से किसी मंत्री हंसकर किसी बात पर ये बोले कि ऐसी घटनाएं हो जाती हैं, तो आप इससे ज्यादा अब कहने के लिए कुछ बचा नहीं है।
ठीक है, ठीक है पवन जी। अंशु अवस्थी जी हमारे साथ जुड़ चुके। पवन जी मैं आपके पास लौटूंगी, वापस आऊंगी।
और आप तो आप स्वयं समझदार हैं कि उनकी मानसिकता दर्शाती है ये कि उनके दिल में कैसा भाव है।
ठीक ठीक है ठीक है। अंशु अवस्थी जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, कांग्रेस के प्रवक्ता हैं, और ओ पी मिश्रा भी है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। अंशु अवस्थी, सबसे पहले मैं आपके पास, बीजेपी की तरफ से उत्तर प्रदेश में कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ये कहते हैं, जब पूछा गया ट्विंकल शर्मा के हत्या के पीछे कौन जिम्मेदार है, तो वो कहते हैं कि क्या हो गया, ऐसी घटनाएं तो हो जाती है ना, कार्रवाई हम करेंगे बाद में।
देखिए, मैं तो ये सुन के हैरान हूँ कि इतनी भयावह घटना है और उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री, भाजपा के नेताओं को क्या हो गया है, कितना ज्यादा ये घमंड से चूर चूर है।
हम्म हम्म हम्म
इनकी हालत ये हो चुकी है कि इनका घमंड रावण से भी ज्यादा हो चुका है।
हम्म
इतनी दुर्दांत घटना है, उस पर दुख जताने के बजाय, खेद जताने के बजाय, जवाबदेही और जिम्मेदारी अपने ऊपर लेने के बजाय इस तरीके की घटनाएं हो सकती हैं, हो जाती है। इस तरीके की बयानबाजी, क्या हो गया है बीजेपी के लोगों को? क्या इनको जीवन भर के लिए सत्ता मिल गई है? अरे अहंकार तो रावण का भी नहीं रहा है, शाही जी आपका भी नहीं रहेगा।
हम्म हम्म
और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं में थोड़ी भी शर्म और हया बची हो तो माफी मांगे।
हम्म इनको अंशु अवस्थी जी, क्या कृषि मंत्री से हम ये इन ऐसे बयानों की उम्मीद करेंगे, ऐसे शब्दों की उम्मीद हम करें जहां पर उनको ये कहना चाहिए कि हम कार्रवाई करेंगे, हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, फांसी की सजा होगी, सबको सजा देंगे जो भी इसके पीछे आरोपी होंगे। और इसके बदले सूर्य प्रताप शाही ये कहते हैं कि ऐसी घटनाएं तो अक्सर हो जाती हैं और सरकारें करती हैं फिर बाद में कार्रवाई।
नहीं, देखिए, आप बीजेपी में देखिए इस तरीके के नेताओं की लाइन लगी।
हम्म
जब बी आर डी मेडिकल college में सौ से ज्यादा बच्चे ऑक्सीजन की कमी से मरे थे तो सिद्धार्थनाथ सिंह ने कहा था कि अगस्त में तो बच्चों की मौत होती रहती है।
हम्म हम्म
उसके बाद जब यमुना एक्सप्रेसवे पे एक महिला के साथ रेप हुआ तो सुरेश खन्ना जी कहते हैं कि हम एक के पीछे पुलिस तो नहीं लगा सकते हैं, इस घटना को कैसे रोकें। सवाल ये, साक्षी महाराज क्या कहते हैं, तो इनके मुख्यमंत्री जी कहते हैं जब शिक्षा मित्र अपना सर मुड़वाते हैं तो कहते हैं इनके पिछले पापों का फल है। ऐसे नेताओं की लाइन लगी हुई है और यही बीजेपी का संस्कार।
हम्म
अगर ऐसे नेताओं पर कार्रवाई हो गई होती पहले ही तो सूर्य प्रताप शाही बचते, लेकिन आज जवाबदेही और जिम्मेदारी लेने के बजाय इतना घमंड, इतना घमंड।
हम्म हम्म
ईश्वर देख रहा है, अहंकार ईश्वर का भोजन है, ये बीजेपी के नेता ना भूलें।
ठीक, ऐसे मंत्रियों पर कार्रवाई हो जानी चाहिए, ये श्रेय देते हैं। ठीक है अंशु अवस्थी, आप बने रहिए हमारे साथ। ओपी मिश्रा भी जुड़े हुए। ओपी मिश्रा जी, अब ये उम्मीद करेंगे हम कि उत्तर प्रदेश के कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ये कहेंगे कि ऐसी घटनाएं हो जाती हैं, कार्रवाई हम करेंगे ना बाद में, इसकी उम्मीद करेंगे हम कृषि मंत्री से?
देखिए, अभी राष्ट्रपति महोदय ने एक ऑर्डिनेंस पे साइन किया है जिसपे कोई भी अगर नाबालिगा के साथ रेप की घटना करता है तो उसको सीधे मौत की सजा दी जाए।
हम्म
तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ऐसे किसी भी व्यक्ति को बख्शने वाली नहीं है जो इस तरह के घृणित अपराध में लिप्त हो और कहीं भी कानून व्यवस्था या ऐसे किसी भी मामलों में लिप्त पाया जाएगा तो भारतीय
हम्म
अरे तो मिश्रा
जनता पार्टी की
तो फिर
जी, आपके मंत्री
सरकार पूरी
ये चीज,
ये कहेंगे कि ऐसी
तरह सजग है।
ये ये सेम चीज ओपी मिश्रा, ये लाइन आपके मंत्री ने क्यों नहीं कही?
घटनाएं हो जाती हैं?
सूर्य प्रताप शाही ने ये बात क्यों नहीं बोली?
देखिए
आपके मंत्री और नेता
उन्होंने हंसते,
देखिए सुनिए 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 सूर्य
इतने ज्यादा अहंकार में चूर हैं कि वो कहते हैं ऐसी घटनाएं हो जाती हैं। कमाल हो गया है।
ओपी मिश्रा जवाब तो देना होगा, आप ये कह के नहीं बच सकते।
प्रताप शाही जी, देखिए मैं बता रहा हूं मैं बता रहा हूं मैं बता रहा हूं
इतने संवेदनहीन सूर्य प्रताप शाही कैसे हो सकते हैं सर?
निर्भया की घटना के बाद वो कानून
अरे आप
जवाब देना होगा आपको।
हमारी सरकार के
सुनेंगे,
ठीक है ठीक है, बोलिए
समय में आया था।
आप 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 सुनेंगे,
बोलिए, ठीक है बोलिए, हाँ जी सुन रहे हैं, बोलिए।
शर्म करिए आप लोग, माफी मांगिए पहले
अंशु अवस्थी,
अरे सुनेंगे आप।
उस बच्ची के परिवार से और उत्तर
अंशु अवस्थी सुन
अरे ये
प्रदेश के लोगों से।
लीजिए ना,
इसलिए इसलिए इतना चीख रहे हैं कि जनता ने इनको नकार दिया। जब जनता नकार देती है तो टीवी मिलता है चीखने के लिए।
क्यों नहीं चीखेंगे सर? आपके मंत्री आकर अगर ये कहेंगे कि ट्विंकल
पहले भी
अरे
शर्मा
चीखते थे, आज भी चीख रहे
आपको
की हत्या हो गई तो क्या हो गया, तो
हैं, और हम और, और हमने
आपको जनता ने अगर आपको
चीखेंगे नहीं क्या? जवाब
पहले भी इनका
जनता ने
दीजिए।
आवाज बंद किया है, हम आज भी हम आज भी आवाज बंद करेंगे।
जनादेश दिया है तो आप कहेंगे घटनाएं हो जाती हैं।
तो जनता ने इनका जो आवाज बंद कर दिया है तो टीवी पे चीखने को मिला है,
ठीक है बोलिए। ओ ओपी
जनता ने
तो
मिश्रा
आवाज नहीं बंद की, जनता
तो ये कोई कह नहीं सकते।
ठीक है, ओपी मिश्रा आप जवाब दीजिए।
ने आवाज उठाने के लिए ही विपक्ष में बैठाया है।
अंशु अवस्थी एक मिनट प्लीज, अंशु अवस्थी रुक जाइए
तो जनता ने
इतना अहंकार मत
प्लीज।
जब इनको नकारा है, जब जनता ने जब जब इनको नकारा है, बाहर बैठाया है, तो टीवी पे बैठ के चिल्लाएंगे और तो ये और ये और तो कुछ और, और ये कहीं और तो कुछ कर नहीं सकते।
भरिए अपने अंदर। जब जब मत करिए, माफी मांगिए पहले।
ठीक है
आप पहले माफी
देखिए सूर्य प्रताप शाही जी,
अंशु अवस्थी जी, अंशु अवस्थी एक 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 मिनट आप रुक जाइएगा।
मांगिए।
ओपी मिश्रा जवाब दीजिए।
हाँ देखिए सूर्य प्रताप शाही जी ने क्या कहा है, मैंने उनके स्टेटमेंट को ठीक से सुना नहीं है और ना हमारे
मैं बता देती हूँ ना सर, आपको सुनने की
भारत समाचार को भी
और ना हमारे संज्ञान में
जरूरत है, मैं आपको बताती हूँ ना।
झूठा साबित कर दीजिए।
आया है।
वो कह रहे हैं, हाँ
जैसा आपने बताया जैसा आपने बताया और सुना है, तो एक बार उनका स्टेटमेंट आ जाए, वो मेरे संज्ञान में आ जाए, मैं उसको देख लूं, फिर मैं आपके पास वापस आऊंगा और मैं अपनी पूरी बात रखूंगा।
हाँ हाँ
ये भारत समाचार को भी झूठा साबित कर रहे हैं।
सर, मैं मैं ओपी मिश्रा, मैं मैं उनकी सेम लाइन आपको बता रही हूँ ना, वो ये कह रहे हैं कि ऐसी घटनाएं हो जाती हैं।
नहीं, मैं किसी को झूठा साबित नहीं कर रहा हूँ। आप मेरे संज्ञान में आएगा तो मैं आपको उस पर अपना बयान दूंगा।
आप ये बताओ कि आप इसकी पुष्टि कर रहे हैं ना इस बयान की सूर्य प्रताप शाही के?
ओपी मिश्रा आप बचेगा मत, आप बचेगा मत सर, आप जवाब दीजिए ना साहब।
नहीं, भारत समाचार तो इसकी पुष्टि कर रहा है ना इस बयान की,
नहीं नहीं, मैं देखिए मैं बच ना रहा हूँ। मैंने आपको पहले भी कहा कि इस तरह की
ठीक है
तो ये
किसी
ओपी मिश्रा,
क्यों भारत
किसी भी
ठीक है, आप थोड़ी सी तब,
समाचार को झूठा करने साबित करने में लगे
मैं किसी
तफसील बरतिए
हुए हैं?
भी घटना का, ऐसे किसी भी घृणित अपराध को।
सर, ठीक है, आप सुनिए आराम से, आप सुनिए क्या कहा, आपको सुनाते हैं सूर्य प्रताप शाही ने क्या कहा। ओपी मिश्रा मैं आपको सुना रही हूँ, सुनिए जरा।
उसकी हत्या अलीगढ़ में ढाई साल की मासूम के साथ जिस तरीके से दरिंदगी हुई, उसकी हत्या कर दी गई। लगातार कानून व्यवस्था पर सवाल उठ रहा है। मायावती ने ट्वीट किया है, प्रियंका वाड्रा ने ट्वीट किया कानून व्यवस्था को लेकर।
देखिए, ये घटनाएं हो जाती हैं, ये घटनाएं हो जाती हैं, ये घटनाएं हो जाती हैं।
अलीगढ़ में ढाई साल की मासूम के साथ जिस तरीके से दरिंदगी हुई, उसकी हत्या कर दी गई। लगातार कानून व्यवस्था पर सवाल उठ रहा है। मायावती ने ट्वीट किया है, प्रियंका वाड्रा ने ट्वीट किया कानून व्यवस्था को लेकर।
देखिए, ये घटनाएं हो जाती हैं, ये घटनाएं हो जाती हैं, ये घटनाएं हो जाती हैं।
अलीगढ़ में ढाई साल की मासूम के साथ जिस तरीके से दरिंदगी हुई, उसकी हत्या कर दी गई। लगातार कानून व्यवस्था पर सवाल उठ रहा है। मायावती ने ट्वीट किया है, प्रियंका वाड्रा ने ट्वीट किया कानून व्यवस्था को लेकर।
देखिए, ये घटनाएं हो जाती हैं, ये घटनाएं हो जाती हैं, ये घटनाएं हो जाती हैं।
अलीगढ़ में ढाई साल की मासूम के साथ जिस तरीके से दरिंदगी हुई, उसकी हत्या कर दी गई। लगातार कानून व्यवस्था पर सवाल उठ रहा है। मायावती ने ट्वीट किया है, प्रियंका वाड्रा ने ट्वीट किया कानून व्यवस्था को लेकर।
देखिए, ये घटनाएं हो जाती हैं।
चलिए, जहां पर मंत्री जी मौजूद थे वहीं से हमारे संवाददाता सीमाब नकवी जुड़ चुके हैं। सीधा मैं रुख सीमाब का करूंगी। सीमाब, विस्तार से बताइएगा क्या कुछ कहा सूर्य प्रताप शाही।